सो हेलो गाइस, तो सबसे पहले आप सभी लोगों को मेरी और मेरी टीम की तरफ से हैप्पी होली। ये होली आपकी ज़िंदगी में रंग भर दे प्यारे प्यारे, और ये होली आपके लिए मेमोरेबल रहे। तो चलिए एक्सप्लेनेशन को शुरू करते हैं।
तो पिछले पार्ट में हमने देखा था कि मुचेन और फेंग की फाइट होना शुरू हो जाती है, जिसमें वो दोनों एक दूसरे को अच्छी टक्कर दे रहे थे, लेकिन फाइट के बीच में ही हेवनली लोटस बाहर आने लगता है, जिससे फाइट रुक जाती है, जिससे सारे लोग उस लोटस को लेने के लिए जाने लगते हैं। जहां जोकिन नाम की लड़की मुचेन और लिंगर से फाइट वहाँ पे करती है, जहाँ मुचेन और लिंगर एक दूसरे की हेल्प वो करते हैं और लिंगर उस लोटस को लाने के लिए जाती है। और जोकिन और मुचेन के बीच काफ़ी खतरनाक लड़ाई होती है, जहां मुचेन अनजाने में अपनी ग्रेट बुद्धा आर्ट में से एक ड्रैगन को बाहर निकाल लेता है, जो कि काफ़ी डरावना और स्ट्रॉन्ग होता है, जो कि जोकिन की स्वॉर्ड को भी तोड़ देता है, जिसे देख करके मुचेन और जोकिन दोनों हैरान रह गए थे। अब इस पार्ट की शुरुआत में हम देखते हैं कि जोकिन की सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग वाली स्वॉर्ड भी उस ड्रैगन की वजह से बिल्कुल चकनाचूर हो चुकी थी। ये देख कर के तो उसे यकीन ही नहीं हो रहा होता है कि आखिर यहाँ पर मेरी स्वॉर्ड कैसे टूट गई। इसीलिए वो पूरे गुस्से के साथ मुचेन से कह रही होती है, बस अब बहुत हो गया, मैं यहाँ पर तुम्हारी जान ही ले लूंगी। लेकिन तभी वो हेवनली लोटस दोबारा से अपनी पावर को एक्टिवेट वो करना शुरू कर देता है, जिस वजह से मुचेन और जुकिन का ध्यान भी दोबारा से उस हेवनली लोटस की तरफ ही जा चुका था। ये देखकर के सारे के सारे लोग कह रहे होते हैं कि अब हेवनली लोटस की पावर एक्टिवेट होने वाली है, इसके अंदर जो सीड होगी बहुत ही कम होगी और यहाँ पर लोग तो बहुत ज़्यादा हैं, इसीलिए मुझे नहीं लगता कि सारे लोगों को कम से कम एक भी सीड मिलने वाली है। बहुत ही यहाँ पर झगड़ा होगा इस सीड के लिए, जो सबसे पहले जाएगा उसे ही वहाँ पर वो सीड मिलने वाली है, बाकी सभी को खाली हाथ ही यहाँ से जाना होगा। तो वहीं जुकिन जो होती है मुचेन से कह रही होती है, देख लेना मुझे बस मौका चाहिए, एक बार मुझे मौका मिल जाए तब मैं तुम्हें तुम्हारी औकात दिखा दूंगी। जिसके बाद वो वहाँ से उसी हेवनली लोटस की तरफ बढ़ना शुरू कर देती है और अब देखते ही देखते उस हेवनली लोटस के अंदर से भयंकर तरीके से पावर बाहर निकल रही थी और जैसे वो पावर बाहर निकल कर आती है उसके अंदर से हेवनली लोटस का सीड बाहर निकल कर आने लगता है। इसीलिए सारे लोग उस सीड को पकड़ने के लिए इधर उधर भागना शुरू कर देते हैं ताकि उनके पास वो सीड आ सके। कई सारे लोगों को अब कुछ कुछ सीड वहां पर मिल जाती है, इसीलिए मुचेन भी एक सीट के पीछे जाता है। लेकिन हैरानी की बात ये थी कि कोई भी उस सीट को जैसे ही पकड़ने की कोशिश करता है वो उसके चंगुल से निकलकर भाग रही होती है, जिस वजह से सारे लोगों को समझ में आता है कि इस हेवनली लोटस के जो सीड है उसके अंदर भी एक स्पिरिट है, इसी वजह से ये सीड इधर उधर भाग रहा है और इसे आप पकड़ना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो चुका है। ऐसा लग रहा है कि वो सीड अब किसी जानवर की तरह इधर उधर हमसे बचकर भागने की कोशिश कर रहा हो।
वही मूचेन भी ये सारी चीज़ें देख करके समझ रहा होता है कि आखिर वो सीड को कैसे पकड़ सकता है। उसे समझ में आता है कि कोई भी यहाँ पर जितनी अपनी पावर का इस्तेमाल वो करते हुए उस सीड को पकड़ने की कोशिश करेगा, वो अब उस सीड को नहीं पकड़ पाएगा। मुझे तो लगता है कि मुझे आराम से उस सीड को पकड़ने की कोशिश करनी चाहिए। इसीलिए वो एक सीड का पीछा करना शुरू कर देता है और वहाँ पर छोटा सा अपना एक ग्रेट बुद्धा आर्ट को बना देता है, तो ताकि उसके अंदर उस सीड को डाल सके। लेकिन तब भी वो जो सीड होती है वहाँ से बचकर भागने की कोशिश कर रही होती है। लेकिन मूचन इतनी आसानी से उसे कहाँ छोड़ने वाला था। वो काफ़ी दूर तक उस पीछा वो करना शुरू कर देता है ताकि बस एक बार वो सीड उसके हाथ में आ सके और अब वो जिस चीज़ के बारे में वो सोच रहा था वैसा ही हो जाता है। तो उसके छोटे वाले ग्रेट बुद्धा आर्ट के अंदर वो सीड जाकर फंस चुकी थी और जैसे ही एक बार वो सीड उसके अंदर जाती है, ग्रेट बुद्धा आर्ट पूरे तरीके से लॉक हो जाता है, जिस वजह से वो सीड वहाँ से बाहर ही नहीं निकल पा रही थी। वो वो कितनी भी कोशिश क्यों ना कर लेती, ग्रेट बुद्धा आर्ट को तोड़कर बाहर आ ही नहीं पा रही होती है। ये देख कर के तो मुझे एकदम ज़्यादा खुश हो जाता है कि चलो आखिरकार मुझे ये सीट तो मिली, सारे लोग तो अभी तक इसके पीछे ही भाग रहे हैं लेकिन मुझे ये मिल चुकी है और अब मुझे तरीका भी मालूम यहाँ पे हो चुका है कि इस तरीके से मैं और भी ज़्यादा सीट को यहाँ पे कलेक्ट मैं कर सकता हूँ। इसीलिए मुझे अब कुछ और भी सीट को यहाँ पर पकड़ने के लिए चले जाना चाहिए, क्योंकि एक से तो मेरा काम नहीं होने वाला। जिसके बाद वहाँ से आगे बढ़ते हुए और भी कई सारी सीट को कलेक्ट करने के लिए निकल जाता है। तो वहीं पे ये सारी चीज़ दूर अब वो खड़े होकर ज़ूकिन देख रही थी, जिस वजह से उसे काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आ रहा होता है कि आखिर इस मोचन ने इतनी आसानी के साथ सारी की सारी सीट को कैसे यहाँ पे कलेक्ट कर लिया। इसे ऐसा कौन सा तरीका मिल चुका है जिसका इस्तेमाल वो करते हुए ये सीट को कलेक्ट किया जा रहा है। इसीलिए अब वो वहाँ पर से मोचन का पीछा करना शुरू कर देती है और उसका पीछा करते हुए लिंगर भी उसे देख ले तो उसे तो समझ नहीं आ रहा था कि आखिर ये ज़ूकिन सीट के बजाय वो इस चीज़ का पीछा यहाँ पे कर रही है। तब उसे समझ में आता है कि अरे ये तो मोचन के पीछे जा रही है, लगता है अब ये यहाँ पर मोचन को मारकर उसके पास से ही जो उसकी सीट है उसे छीनना चाहती है। तो वही मोचन को देखते देखते कि सारी सीट को लगातार अपने ग्रेट बुद्धा आर्ट के अंदर डालते हुए वो पकड़े जा रहा होता है, जिस चीज़ से तो वो बहुत ही ज़्यादा वो हैप्पी था और उसकी खुशी में भंग डालने के लिए वहाँ पर ज़ूकिन आ जाती है, जो वहाँ पर आने के बाद मोचन से कह रही होती है कि मुझे पता है कि तुमने कई सारी सीट को यहाँ पे कलेक्ट तो यहाँ पे किया है, तो इसीलिए भलाई इसी में होगी कि सारी सीट मुझे दे दो, वरना तुम्हारे लिए यहाँ पर अच्छा नहीं होगा। जिस पर मूचन कहता है कि तुम आलसी हो क्या, खुद जाकर पकड़ लो ना, मुझे यहाँ पर क्यों सताने के लिए आ गई। तुम्हें शक्ल में से कोई उल्लू दिखाई देता हूँ जो किसी के भी कहने पर अपनी इतनी मेहनत से लाई हुई सीट उसे वापस दे दूंगा। तो उसके बाद ज़ूकिन जो होती है वो उसे कह रही होती है कि क्या तुम मेरे भाई को जानते हो, उसका जिसका नाम जुबान है वो हेवनली रैंकिंग के फिफ्थ नंबर पर आता है।
अगर तुमने यहाँ पर इज्जत से मुझे वो सीड वापस नहीं की तो मैं उसे जाकर शिकायत यहाँ पे मैं कर दूंगी और वो तुम्हें यहाँ पर आकर बहुत ही आसानी के साथ सबक सिखा सकता है। तुम कितनी भी पावर का क्यों ना इस्तेमाल यहाँ पे तुम कर लो तो उसके सामने तुम यहाँ पे वो टिक ही नहीं पाओगे। तब मूचेन उससे कहता है तो अच्छा ऐसी बात है तो ले आओ उसे भी और उसको दिखाता हूँ कि क्या दूध का दूध और पानी का पानी होता है। उसे मैं ऐसा सबक सिखाऊंगा कि तुम खुद उसके सामने खड़े होकर के अपना मुंह छुपा करके भाग जाओगी। तब वहाँ पर लिंगर भी आ जाती है जो ज़ूकिन से कह रही होती है कि तुम हमेशा अपने भाई के ऊपर ही इतना ज़्यादा उड़ती हो, तुम नहीं जानती कि मूचेन के पास यहाँ पे कितनी ज़्यादा पावर है, वो तो तुम्हारे भाई को भी सबक सिखा सकता है। तब ज़ूकिन जो होती है उसे देखकर कह रही होती है तुम यहाँ पर क्यों आ गए, अपना रास्ता नापो यहाँ से, अभी हम दोनों के बीच में बात हो रही है, मुझे तुम्हारी यहाँ पर कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन लिंगर उससे कहती है हम दोनों एक साथ रहेंगे। जिसके बाद वो मुचेन से कहती है कि जाओ तुम जितनी भी हो सकता है उतनी सीट को तुम लोग वहाँ पे वो इकट्ठा करो। इसीलिए मुचेन वहाँ से जितनी भी और हो सकती है उतनी सीट को यहाँ पे इकट्ठा करने के लिए निकल जाता है। जैसे ही ज़ूकिन वहाँ पर जाने वाली होती है बीच में वहाँ पर लिंगर आ जाती है जो ज़ूकिन का रास्ता रोक लेती है और अब यहाँ पर वो ज़ूकिन के साथ फाइट करने के लिए तैयार थी। ये देख कर के तो ज़ूकिन को काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आ रहा होता है कि क्या एक से एक वो हर के सारे लोग मेरे पीछे ही हो चुके हैं, तो ताकि मुझे ये हेवनली लोटस का सीड ना लेने दे। इधर मूचेन और भी आसानी के साथ वो करते हुए तीन तीन के वो के सारे सीड को वहाँ पर इकट्ठा कर लेता है और जब उसके बाद थोड़े से स्पिरिचुअल सीड आ चुके थे तो उसके बाद सारे के सारे सीड अपने आप ही गायब हो जाते हैं, क्योंकि उनका टाइम यहाँ पर पूरा हो चुका था। उन सीड का लाइफ स्पैन बहुत ही ज़्यादा कम होता है। जितने टाइम के अंदर किसी ने अगर वहाँ पे उसको इकट्ठा किया तो किया और नहीं किया तो उसके बाद सारी की सारी स्पिरिचुअल सीड वहाँ पर से गायब हो जाएगी और अब कोई भी आगे चलकर इस सीड को नहीं ले पाएगा। जिसके बाद मुचेन वहाँ से दोबारा से लिंगर के पास आ जाता है। ये देखकर कि ज़ूकिन जो होती है उसे कह रही होती है अगर तुमने अपना सीड दे दिया तो मैं तुम्हें यहाँ माफ़ तुम्हें कर दूंगी, वरना तुम्हारा ऐसा हाल करूंगी कि तुम उसके बारे में सोच भी नहीं सकते, तुम्हारी आगे चलकर ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी, इसलिए भलाई इसी में है कि वो सीड मुझे वापस कर दो। तब जो लिंगर होती है मुझे इनसे कहती है तुम्हें घबराने की ज़रूरत नहीं है, मेरी बहन को यहाँ पर मैं बुला लूँगी, वो तुम्हें अच्छे से यहाँ पे वो हेल्प करेगी, उसके पास तो काफ़ी ज़्यादा पावर है। तब मूचेन जो होता है ज़ूकिन से कहता है मैं तुम्हें उस हेवनली लोटस का सीड देने के लिए तैयार हूँ, लेकिन एक सीड मैं तुम्हें पाँच लाख स्पीड वैल्यू के बदले दूंगा, तो बताओ तुम्हें ये डील मंजूर है? जो सुनकर के तो यहाँ पर ज़ूकिन का दिमाग ही बुखला जाता है। वो उससे कहती है क्या तुम्हारा दिमाग खराब है, पाँच लाख वो भी एक सीट के? तब मूचन उससे कहता है चाहिए तो ले लो, नहीं तो यहाँ से निकल लो, बार्गेनिंग करने का मेरे पास टाइम नहीं है।
ये देख करके तो जूकिन का बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा था। वो उससे कहती है कि बस बहुत हो गया, अब मैं तुम्हें नहीं छोड़ने वाली, बस तुम मेरा यहाँ पे वेट करो, मैं वापस आऊँगी और तुम्हें सबक सिखाऊंगी। और इतना कहने के बाद वहाँ से चली जाती है। जिसके बाद मुचेन तीन स्पिरिचुअल सीड निकाल कर उसको दिखा रहा होता है कि मैंने यहाँ पर तीन को इकट्ठा किया, तुम चाहो तो दो को रख सकती हो, लेकिन वहाँ पर लिंगर एक ही को रखती है और मुचेन से कहती है तुम्हें इससे लेने में ज़्यादा मदद की है, इसलिए तुम दो को रख लो, मैं सिर्फ एक ही में काम चला लूँगी। ये देख करके तो मूचेन भी हैप्पी हो जाता है और, और वहाँ पे वो वहाँ से चला जाता है। इधर हम जोकिन को देखते हैं जो अपने भाई के पास आकर मूचेन की सारी शिकायत रोते हुए कह रही होती है कि अब तो मूचेन को सबक सिखाना ही होगा। ये देख करके जो जू हुआन होता है वो एकदम ज़्यादा वो गुस्सा हो चुका था कि आखिर उस मूचन की हिम्मत कैसे हुई मेरी बहन को हाथ लगाने की। अब मैं उसे बताता हूँ कि मैं यहाँ पे मैं क्या क्या कर सकता हूँ। और अब इसी के साथ ये पार्ट यहीं पे एंड हो जाता है। Stay tuned for the next episode. Thanks for watching.